स्वाथ्य समंदी चर्चा के अंदर होमेोपेटिक में एक दवा यह दवा बहुत उपकारी दवा है इसका नाम है काली नाइटरिकम नाइट्रम इसका पूरा नाम काली नाइट्रिकम नाइट्रम है अब मैं इसका परिचे देता हूँ काली नाइट्रिकम उस दी खूनी दस पेसाब में जलन होना दस ताना दमा रोग पेसाब का बार बार आना जैसे रोगों में बहुत अच्छा असर करती है विबिन रोगों के लक्षणों के आदार पर काली नाइट्रिकम का परियोग करे सिर के लक्षणों के अंदर रोगी के सिर में बहुत तेजी का दर्द होना शिर के गुमने के कारण चक्कर आना दिमाग ठकावा सा महसूस होना, जुकने के कारण शिर में ज्यादा दर्द होना, खोपड़ी का बहुत ज्यादा नाजुक होना, सिर में ऐसा लगना कि वो पीछे की और गिर रहा है, जैसे लक्षणों में रोगी को काली नाइटरिक परि आएँखों में बहुत प्रीक जलन होना, आएँखों में हर समय आँसु से निकलते रहना, आएँखों के सामने हजीब जिल्गों, के लुखतों में गाली नाइट्रीकम बहुत ही उपयोगी दावा है। देखो आँखों की तकलीफ के अंदर हम अक्सर यूफ्रेसिया, आजेंट्रम, नाइट्रिकरम, फाइश्टो, इस्टिग्मा आदी दवाओं के अंदर ही गूमते रहते हैं, कभी थोड़ा इधर भी ध्यान दीजिए, ये दवा कमजोर नहीं पड़ती, नाग के लख्षनों के अंदर रोगी और येसा मसूस होना जैसे कि उसके नाग सूज रही हो, नाग के दाइन नतूने में सूजन का जारा लगना, बार बार छ्छिएंकाना, नाग के नौका लाल होना, उसमें खुची मारना आदी, लख्षनों के अंदर काली नाइट्रिकम देने से लाब होता है अगर जुकाम भी है और आंकों से पानी और ये भी आता है तो फिर कहना ही क्या इस दवा को दो मूँ के लक्षनों में जीप का फुंसियां हो जाने के कारण उसका लाल हो जाना जीब के उपर फुंसियां होने के कारण उसका लाल हो जाना जीब की नोग पर जलन मेस्सूस होना यह नोग गले का शुक्रवाज़ा लगना अधी लख्षनों में काली नाइटृ का मोच्दी का परयोग करना जहिए मल के लख्षनों में मल का बिलकुल पत्ला पाने जैसा कून के साथ आना गाई के बच्डे का मास खाने के कारण दस्त आना जैसे लक्षणों में रोगी को काली नाइट्रिकम होती देने से अराम मिलता है इस्तरियों के रोगों के अंदर माशिक स्राव का समय से काफी पहले आ जाना स्राव का ज्यादा मात्रा में काले रंग का आना माचिक सराव आने से पहले और आने पर कमर में दर्द होना योनी में से पानी आना माचिक सराव के दोरान डिम परदेश वे जलन होना आधी लक्षनों में काली नाइटरिकम लाब करती है सांस के लक्षनों में गले में खराश सी महसुस होना रोगी को सुबह के समय खांसी उटने के साथ बलगम में कून का आना चाती में दर्द होना सांस की नली में सूजन आना दमा रोग होने के साथ ही सांस लेने में परिशानी आना जी मिचलाना चाती का चुकडा हुआ सा तीबी रोग की नई नई आवस्ता सांस लेने में परेशानी इतनी ज़्यादा बढ़ जाना कि रोगी को पानी पिना भारी हो जाता है बलगम में से खटी सी बद्बू आना आवाद की नली में खराबी हो जाना आदी लक्षनों में रोगी को काली नाइटरी कम उसी जन से ला हार रहा हो सुबा रहा हो नाडी का कमजोर हो जाना दिल की दरगन का तेज हो जाना आदी लक्षनों में काली नाइटरी कम उसी का सेवन लाब दायक होता है शरीर के बारी अंगों में हात और हात की सारी अंगलियों में सूजन आ जाना कंदों और जोडों में बहुत तेजी से होने वाला धर्द असकंद फलकों के बीच के हिस्से ये असकंद फलक ये बीच का हिस्सा किसी चीज के चुबने जैसा धर्दोना आदी लक्षनों में काली नाइट्रिक्रिम का परियोग करना चाहिए इसके रोगी की रोग ब्रदी गाई के बच्छडे का मास खाने से और दोपर के समय रोग बढ़ता है और घूट घूट करके पानी पीने से रोग कम हो जाता है इसके साथ में ओपियम न दें नाइट्रिक इस्परिट डल्चिस्ट न दें इसकी तुलना काली नाइट्रिक्रम उस्दी की तुलना गन पाउडर केना भी सेटाइवा लाइको पोडिम सेंग्वी नेरिया एलियम से टाइवा उस्दियों से की जा सकती है काली नाइट्रिक्रम उस्दी की तीस पोटेंसी सबसे अच्छी है